नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उमीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ तो पहले से ठीक हूँ और यहां पर देखे सभी लोग हैं और बच्चे हैं यहां पर यह भी हैं और हाय कर रहे थे सब लोग तो यह दो तीन दिन का वीडियो है और टाइम ससवारो चाइम को ऑनाना होता है क्लेजा को नहीं टिया ठोड़ाया है चाय को दिते थे करिपाई में लोगा को दो नियुक्ता या हो 11 शवराष के ते आपना के लिए DOC मैंने चाय रिखना वा तौर ध facet तो थोड़ा बैगन की सबजी आलो और बैगन की सबजी बनाओंगी ते दिखे आपे आलो मैं काट लेती हूँ और आप लोग कैसे हैं कमेंट करके बताएगा जरूर से और काफी अच्छा लगता है आप लोग मेरा सपोर्ट करते हैं तो आप लोग के सपोर्ट की वज़े से क्या पता मेरा जो इलाज है वो हो पाएगा और क्या पता मैं ठीक हो जाओं और क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा टेंसर रहता है कि मेरा ये जो कैसे में ठीक होगा और ठीक हो जाए क्योंकि मैं बहुत परिसान रहती हूँ बहुत ज़्यादा मैं परिसान रहती हूँ और बहुत दिक्कत होती है मुझे और मेरे हस्बेंड है जो वो अकेले हैं कमाने वाले और उपर से परिसान ही इतनी जादी रहती है कि मतलब यह नहीं करवा सकते हैं मेरा इलाज नहीं करवा पाएंगे और अगर मैं इनसे कुछ भी बोलती हूँ अगर किसी चीज के लिए तो आप बुसा भी करते हैं आप लोग को पता है मैं जादा नहीं बोल सकती हैं इनसे कुछ भी किसी भी चीज के लिए क्योंकि हमेशा हर बात को लेकर टोचर करना तो कोई इनसे सीखे हमेशा मतलब कुछ किसी न किसी बात पर लड़ाई हमेशा करते रहते हैं तो इसलिए मैं इंसे कुछ भी नहीं बोल सकती हूं ना बोलती हूं और अब तो घहर जाने के भी नौबत मतलब घर क्या हमारे पास कहीं घर है नहीं तो ये मुझे कहीं मतलब कहते हैं तु चली जा यहां से कहीं पर भी चली जा तो बस यही नहीं होता है जब इनसान साधी करता है उसको पूरी तरह से निभाता है लेकिन कोई कोई लोग ऐसे होते हैं मेरी किसमत ही खराप थी मुझे नहीं पता तो यहां पर यह बैगन लाई थी आलू मैंने काट लिया था यह बैगन काट रही थी छोटे-छोटे से काटूंगी क्योंकि बहुत मतलब कि एक बैगन खराब था और अभी यह सही है सब आसारे बैगन सही है तो इस तरीके से काट के बनाओंगे मैं और बनाने जा रही हूं तो क्योंकि अगर कुछ जैसे कुछ दिन के बाद खाओना तो थोड़ी ठीक लगती है सब्जी तो इसलिए और आज मैं यह बना रही हूं तो आज मैं जिस तरीके से बनाओंगे आगर आप यह से बनाओग ना बहुत अच्छी सब्जी बनेगी और यहां पर मैंने सबजी काट लिया है अभी मैं धो देती हूं देखिए आप पानी डाल देती हूं अभी पहले क्योंकि न बेगन काला हो जाता है अगर हम पानी नहीं डालेंगे तो यह खराब हो जाएगा कलर जैसे छोड़ने लगता है और यहां अलु मैं भी पानी डाल देत कड़ाई में अभी समें मैं डाल दी हूं प्याज तो प्याज को दोला डालने के बाद इसको मैं थोड़ी दिर भून को प्याज को प्याज लाल हो जाएगा फिर समें मैं डाल दूंगी टामाटर और सब्जी मतलब ना इस तरीक बनाओ और सर्सो के तेल में बहुत अच्छी सब्जी बनती है मैं हमेशा सर्सो का तेल यह दालती हूं यहां पे देखिए मैंने डाल दिया है और अभी मिश्में ट थोड़ी दर तक के लिए पहले पका लूँगे फिर उसके बाद में आलू डालूँगी इसमें पहले बैगन को भूल दूँगे अच्छे से पक जाएगा जैसे थोड़ा तब जा कि इसमें मैं डालूँगी यहां पर देखिए मैंने बैगन डाल दिया है अभी मैं इसको चला देती हूं थोड़ी देर के लिए तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और प्लीज दोस्तों आप लोग मेरा सपोर्ट करते रहेगा क्योंकि अगर आप लोग मेरा सपोर्ट करोगे ना तब भी जाके मेरा जो होगा ना मेरा जो इलाज है आप लोगों को मैं दिखाए थी अपनी सारी रिपोर्ट मैं आप लोगों को दिखाई हूं मैं आप लोगों से कुछ भी नहीं चुपाई हूं मैं सब कुछ आप लोगों के सामने रख दी थी क्योंकि मेरा कोई नहीं है आप लोगों के सिवा और कोई नहीं है हमारा और आप मेरा सपोर्ट अगर करेंगे तो क्योंकि आप ही लोग मेरे अपने हो मैं आप लोगों को अपना समझती हूं इसलिए मैं हर बात आप लोगों को सेर करती हूं मैंने एक गलती की है जिसकी गलती की सजा मुझे आज मील रही है और मैं हर उस लड़कियों को मतलब सला देती हूं कोई भी लड़ीकी हो तो वो पहले सोच ले समझ ले फिर अपने जिंदिगी के बारे में फैसला करें क्योंकि आज कल के डिट में देखा जाए तो सभी लोग ज्यादा तर यही लब मेरे से साधी करते हैं तो उस चीज के लिए पहले समझें अच्छे से जाज परताल कर ले फ बिमारी इतनी हो गई है मुझे अगर पता नहीं क्या पता मैं अगर कहीं और रहती तो मेरा सही हो जाता है लेकिन आज मुझे दस साल हो गए मेरे इस बिमारी को दस साल से मैं इस बिमारी को जेल रही हूं यह तो ऐसी दिक्कत है कि जो कि चलता गया चलता गया लेकिन अब जादा दिक्कत हो रही है मुझे पहले दीरे थोड़ी बहुत दवाया करती गई खाती गई और तुड़ा आराम होता रहा लेकिन अब आराम दवाय से नहीं हो रहा है बहुत जादा बीना ऑप्रेशन के नहीं ठीक होगा अब इतनी जादे दिक्कत हो गई है और यहां पर पहन के एक दिन होस्पिटल ही गई थी और तब से मेला कि यहां पर रख रखी थी और मैं ट्रांग नहीं पा रखी नहीं थी जिसे बैग में रखना था इसको और अभी मैं इसको चौपत चौपत के मतलब फोल्ड करकर के रखूंगी इस बैग में क्योंकि ऐसे बाहर नीचे रखा हुआ था इधर उदर तो ठीक नहीं लग रहा था तो आज मैं उसी को चौपत के रख दूँगी सारी से मतलब साड़ियों को और तो यहां पर फटा-फट से मैं रख देती हूं तो यह देखें और मैं आज मतलब बात करने का बिल्कुल भी नेमन करता है मेरा मेरे हजबन से मेरे पती से क्योंकि वो हरकत ही ऐसा करते हैं कल आपको बताई थी मैंने कल मतलब वो इतना ज्यादा चोट लगी थी मेरे नाक में मार दिये थे खीज के इनकी यादत है ऐसे ही क करते रहते हैं देखें आप लोगों ने देखा ना किस तरीके से ऐसी हमेशा इस तरीके से करते हैं बहुत बहुत ही मतलब लेकिन रहना पड़ता है बच्चों का मुझ देखके सब कुछ बरदास करके रहना पड़ता है क्या कर सकते हैं और यह मेरे ही साथ नहीं बहुत सी अगर हमें कुछ हो जाए तो वो बरदास कर लेंगे लेकिन उन्हें कुछ हो जाएगा तो हम नहीं कर पाएंगे ये हर औरत की बात होती है और अगर हमें मार भी देते हैं तो हम बरदास कर लेते हैं तो बस यही बात है कि अगर यह मुझे मार भी देते हैं तो मैं बरदास कर इसके बारे में नहीं कुछ कहती हूं लेकिन मैं आप λोगों से मैं नहीं छुपा सकती है कि एको तो बाते हैं उतार सःनीये कुघाई दुख सपभी nggak दोग मेरे सपोर्ट करते हैं आपoration लिए ँपिस रख रहते हैं अ। यहां पर देखिए यह एक व्रह बैग को उतारकर भी में रख आ ये वाला उसले हैं इसले वाल हम मय रखोंगी क्यों के तो इसे में रख दूँगी अभी सारे कपड़े जो है इसी में रखूंगी मैं तो और कहीं क्योंकि ना देखिया और कहीं जगए नहीं है तो इसी तरीके से में कपड़े को रखती हूँ और इतनी जगए नहीं है कपड़े में और कहीं रखने के लिए तो यहां पर रख देती हूं और बहुत मुस्किल होता है कपड़ा रखना मेरे लिए क्योंकि मेरे घर में इतनी जगह नहीं है आप लोगों को देख सकते हैं एक खटिया की जगह है जिसमें मैं रहती हूं और मतलब इसमें खाना भी बनाती हूं सोना बैठना सबकुछ मेरा इसी घर में होता है मतलब जो भी मेरा यही है इसमें हम लोग अपना गुजारा करते हैं तो कपड़े उपड़े रखने की समस्या होती है क्योंकि जगह नहीं है और इसका भी हमें किराया देना पड़ता है अगर नही देते हैं तो मतलब टाइम से टाइम देना पड़ जाता है क्योंकि यहां की जो मकान मालकीद वह बेकार है अगर हम नहीं देने टाइम से तो वह निकाल देगी घर से बाहर कर देगी कहती है सीधा कि मैं फेक दूंगे बाहर समान तो ऐसा सब कुछ हो जाता है अगर हम नहीं देंगे तो बहुत कई लोग अच्छे होते हैं लेकिन यह नहीं सही है लेकिन यहां पर मैंने कपड़े रख दी हैं अभी यह सब कुछ सही से रख देती हूँ बस इतना ही था और अभी जो भी है आप लोग बताएगा जरूर से औ और यहां पर यह सारे कपड़े रख के में साइड में कर देती हूँ तो बस और अभी यह साम का टाइम हो गया था तो बस आप लोग जो है थोड़ा मेरा सपोर्ट कीजिएगा आज की मारी वीडियो बस इतनी है मिलते हैं दूसरे वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई अपना धियान रखना और मेरा भी